नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री वीरभद्र सिंह के निधन पर शोक व्यक्त किया है। श्री वीरभद्र सिंह का आज प्रातः निधन हो गया था। श्री जयराम ठाकुर ने पूर्व मुख्यमंत्री के शिमला में उनके निजी आवास हॉली लॉज पहुंचकर श्री वीरभद्र सिंह के पार्थिव शरीर पर पुष्पांजलि अर्पित की। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री की धर्मपत्नी श्रीमती प्रतिभा सिंह और उनके बेटे श्री विक्रमादित्य सिंह के साथ अपनी गहरी संवेदनाएँ व्यक्त की। इसके उपरांत पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा।
वीरभद्र सिंह जी एक इंसान के रूप में और एक नेता के रूप में पूरे हिमाचल प्रदेश में और हिमाचल के साथ साथ में मैं कह सकता हूँ केंद्र की राजनीति में भी रहे तो उस वक्त अपनी पहचान बनाने में जो है वो सफल रहे हैं। और लंबे समय तक प्रदेश का नेतृत्व छः बार लग अलग अलग समय में जो है वो बतौर मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश में रहे और उसके पश्चात केंद्र में मंत्री रहे। हमेशा उनने हिमाचल के हित की बात केंद्र में बतौर मंत्री के नाते और हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री के बतौर काम करते हुए जो है वो बहुत प्रखर ढंग से रखी। और सबसे बड़ी बात यह है कि इतने लंबे समय तक हिमाचल प्रदेश में कोई भी मुख्यमंत्री नहीं रहे। मैं समझता हूँ कि हिमाचल की ही बात नहीं, पूरे देश भर में भी ऐसा, ऐसे नेतृत्व तो बहुत कम है जो इतने लंबे समय छः बार मुख्यमंत्री के दायित्व का निर्वहन कर चुके हैं। उनके जाने से ये पूरे प्रदेश के लिए एक बहुत बड़ी क्षति है, देश के लिए क्षति है और परिवार इस दुख को सहन करे, इसके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि उनको शक्ति दे। और ऐसी परिस्थिति में मैं व्यक्तिगत रूप से उनके बहुत नज़दीक भी रहा। वैचारिक दृष्टि से हम आपस में सत्ता और विपक्ष के दो हिस्से रहते थे और ऐसी परिस्थिति में भी बहुत बार हमने उनको देखा विधानसभा के अंदर, जब ऐसी गर्मा गर्मी भी हो जाती थी, उसके बाद माहौल को शांत करने में भी अपनी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। प्रदेश के विकास में उनका एक बहुत बड़ा योगदान है और उसके साथ साथ में मजबूत नेतृत्व के रूप में उनको जाना जाता है। विपरीत परिस्थितियों में भी मजबूती के साथ उसका सामना करना, क्योंकि राजनीतिक जीवन में एक नहीं अनेक ऐसे अवसर आते हैं जिस में आदमी कई बार विचलित भी हो जाता है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद, ऐसे दौर आने के बावजूद भी उन्होंने मजबूती के साथ जो है सब्र संयम को जो है वो कायम रखा। और बतौर मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश में हमने उनको काम करते देखा। पिछले लगभग 24 वर्षों से मैं भी हिमाचल प्रदेश की विधानसभा के अंदर उनको काम करते हमने देखा। तो एक नहीं अनेक इस प्रकार के उदाहरण हम कह सकते हैं कि संतुलन नहीं खोना और अपनी बात को जहां कहना है वहां कहना ही है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व रहा, जब कुछ बातें उनको लगती थी कि ये ठीक नहीं है तो वो बात कहते थे, प्रखर ढंग से कहते थे और उसमें वो पर, बहुत चिंता नहीं करते थे। और सार्वजनिक मंच पर से भी वो विधानसभा के अंदर भी कुछ बातों को लेकर के इस प्रकार से कहने का उनका स्वभाव जो लगता था उनको वो कहते थे, सहजता से कह देते थे। तो इस दृष्टि से एक बहुत बड़ी क्षति प्रदेश को हुई है। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे और हिमाचल में जो उनका एक जो योगदान रहा है विकास के लिए, उस उसको हम आगे बढ़ाने में जो सहयोग कर सकते हैं, जो काम कर सकते हैं, वो हम काम करने की कोशिश करेंगे।
श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हिमाचल प्रदेश के विकास में श्री वीरभद्र सिंह का योगदान अनुकरणीय है। श्री वीरभद्र सिंह ने अपना पूरा जीवन समाज के हर वर्ग, विशेषकर कमजोर और शोषित वर्गों के उत्थान के प्रति समर्पित किया। उनकी मजबूत इच्छा शक्ति, प्रतिबद्धता और दृढ़ संकल्प हम सभी के लिए सदैव प्रेरणा का स्रोत रहेगा। उन्होंने कहा कि श्री वीरभद्र सिंह के निधन से उत्पन्न शून्य को आने वाले समय में भरना मुश्किल होगा। राज्य सरकार ने श्री वीरभद्र सिंह के सम्मान में 8 से 10 जुलाई 2021 तक तीन दिनों के राजकीय शोक की घोषणा की है। इस अवधि के दौरान कोई आधिकारिक मनोरंजक कार्यक्रम आयोजित नहीं होगा। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज एक हजार सात सौ छिहत्तर लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से चार सौ उनतालीस लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि एक हजार तीन सौ तैंतीस लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक पच्चीस लाख तीस हजार नौ सौ तिरानवे लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से तेईस लाख छब्बीस हजार पाँच सौ आठ सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख तीन हजार एक सौ बाईस लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख अट्ठानवे हजार चार सौ इकतीस लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार एक सौ चौरानवे व्यक्ति उपचाराधीन है। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at D P R H P, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. Visit करें वेबसाइट W W W dot Himachal P R dot G O V dot in. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।